Hello friends, मेरा नाम Anil Asnora, आप देख रहे हैं Asnora Brothers यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे टूल्स के बारे में बताऊंगा जिससे कि आप सीसीटीवी का वर्क करते हैं तो आपको
मॉनिटर साथ में कैरी नहीं करना पड़ेगा।
आप कई जगहों पे जाते हैं साइट पे, वहाँ पे आपके पास मॉनिटर नहीं होता है, कंप्लेंट पे जा रहे हैं या कुछ इशू आ रहा है तो कई बार DVR इंस्टॉल है, NVR इंस्टॉल है पर वहाँ पे मॉनिटर नहीं है। या फिर कई बार आप कंप्यूटर का वर्क करते हैं और कंप्यूटर की कंप्लेंट पे जा रहे हैं तो वहाँ पे भी आपको मॉनिटर की रिक्वायरमेंट होती है और मॉनिटर वहाँ पे या खराब होता है या आपको प्रॉब्लम्स आती है, मॉनिटर की रिक्वायरमेंट रहती है। तो उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं कि मॉनिटर को
कैरी करे बिना आप अपने मोबाइल को ही मॉनिटर की तरह यूज कर सकते हैं। अब ये कैसे किया जाता है इसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना है। जो लोग पहली बार चैनल पर आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। मेरे पास कुछ टूल्स हैं और कुछ कनेक्टर्स हैं, इसकी मदद से आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, तीन चीज़ें, OTG cable है एक, ठीक है, ये आपको साथ में कैरी करनी है, और फ़ोन हर किसी के पास रहता ही है, ठीक है, फ़ोन तो हर कोई रखता ही है अपने पास में। और तीसरी चीज़ है इसमें वो है रिक्वायरमेंट, मेन जो टूल्स है ये है Video capture card. ये आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन मार्केट में कंप्यूटर एसेसरीज की शॉप पे इजीली मिल जाएगा। अगर आपके लोकल मार्केट पे नहीं मिलता तो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। चौथी चीज़ की जरूरत पड़ती है इसमें HDMI cable की। तो HDMI cable जो वहाँ पे लगा हुआ है ये हमारा अधिकतर साइडों पे ऑलरेडी इंस्टॉल होता है, ठीक है, कहीं पे अगर नहीं है तो आपको एक HDMI cable भी साथ में कैरी करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैंने एक DVR इंस्टॉल किया हुआ है और सामने आपको display दिख जाएगा, वो HDMI cable से कनेक्टेड है। तो ये मैंने कैमराज इसमें इंस्टॉल नहीं किए हैं क्योंकि मैं इस वीडियो में सिर्फ आपको ये बताऊंगा कि मोबाइल पे ही आप किस तरीके से मॉनिटर का यूज कर सकते हैं, अपने मोबाइल को मॉनिटर किस तरीके से आप बना सकते हैं साइट पे। तो इसके लिए हम सबसे पहले मोबाइल को लेंगे। तो फ्रेंड इसके लिए सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पे जाके एक APPLICATION को इंस्टॉल करना है जिसका नाम होता है USB camera, ठीक है। USB cam आप सर्च करेंगे यहाँ पे, USB cam, ठीक है, USB camera देखिए ऊपर आ गया, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ से देखिए ये, ये सब जो तीन आपको दिख रहे हैं टॉप के, ये तो स्पॉन्सर्ड हैं तीनों के तीनों। ये जो आ रहा है आपका ये येलो ब्लैक वाला, इसमें आपको क्लिक करना है, ठीक है, ये वाले, इस वाले APPLICATION को, इसको इंस्टॉल करना है। तो हमें इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। ये मेरे उसमें देखिए ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, अपडेट मांग रहा है, तो हम इसको अपडेट कर लेते हैं। आपके उसमें आपको इंस्टॉल करना होगा और इंस्टॉल करने के इसका जो लेटेस्ट वर्जन है वो आपका इंस्टॉल हो जाएगा। इसको इंस्टॉल करने के बाद आगे क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम कि आपको ये Video capture card open करके दिखाते हैं। ये एक device होता है, ठीक है, इस तरीके का आपको इस बॉक्स में एक device मिलेगा, ये है, ठीक है, HDMI video capture, ठीक है। इसके एक साइड में HDMI port होता है और दूसरी साइड USB। इसको हम रख देते हैं साइड में। अब हम करते हैं OTG को ओपन। एक OTG आप कोई भी नॉर्मल ले सकते हैं और अगर बढ़िया मिल जाए तो अच्छी बात है। तो ये हमारे पास ERD की OTG है, काफ़ी अच्छी चलती है। और ये ए टाइप है, इसमें एक्चुअली मेरा ये वाला फ़ोन दूसरा है, तो ये मैंने घर का फ़ोन लिया है। इसमें हम इसको लगाएंगे।
OTG लगाने के बाद इस OTG को अब आपको USB वाला जो पोर्शन है ये इसके साथ कनेक्ट कर लेना है OTG के साथ। अब इस पे जो HDMI cable है वो HDMI cable connect करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी मैंने क्या करा है कि जिस मोबाइल पे मैं पहले चलाने वाला था उस मोबाइल पे मैं नहीं चलाकर मैं उससे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और अपने मोबाइल पे चला रहा हूँ। तो मेरे मोबाइल पे देखिए सी टाइप वो लगता है, OTG लगता है, सी टाइप चार्ज इसका पोर्ट है। तो मैंने इसमें सी टाइप OTG लगा दिया है। ये आपको यूज्ड OTG दिख रहा होगा, बहुत गंदा सा हो रहा है। और ये नया OTG है जो मैंने आपको बॉक्स से दिखाया था ओपन करके। ये एक्चुअली मेरे फ़ोन का, आ, मेरे घर वाले फ़ोन का ये पोर्ट जो है चार्जिंग पोर्ट प्रॉब्लम कर रहा है, तो डिस्कनेक्ट हो रहा था बार बार, इसलिए मैंने इसको हटा के वीडियो रिकॉर्ड उससे कर रहा हूँ और इससे आपका, आ, इससे मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे करना है। तो अभी हम चलते हैं। मैंने ये फ़ोन रखा हुआ है सिंपल। इसमें क्या करना है आपको, पहले मैं इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी ऑन कर लेता हूँ ताकि यहाँ से भी समझ आ जाए आपको क्या करना है। अभी सेटिंग में जाना है, अपनी सेटिंग में जाके आपको OTG सर्च करना है मोबाइल में, OTG, ठीक है। ये OTG कनेक्शन आ गया है। ये मेरे फ़ोन में देखिए इनेबल है, कई बार ये डिसेबल होता है तो हमें इसे इनेबल करना पड़ता है, ऑटोमेटिक ये डिसेबल हो जाता है। इसको इनेबल करना है आपको। इनेबल करने के बाद इसको देखिए मैसेज खुद आ जाएगा। अगर ये HDMI cable connected है तो ये मैसेज शो करेगा, अगर डिसकनेक्टेड है तो ये नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे आ गया ओके, ठीक है। हम यहाँ से करा, यहाँ से देखो कुछ भी डिस्प्ले नहीं आ रहा, नो सिग्नल, मतलब कि ये लाइन्स आ रही तो नो सिग्नल। अगर कहीं आप यूज़ कर रहे हैं मॉनिटर पे और इस तरीके से लाइन्स आ रही हैं तो आप समझ जाइए कि HDMI cable ख़राब है या इसमें दिक्कत है या आपके OTG में प्रॉब्लम है और या फिर आपका DVR में प्रॉब्लम है। अगर आपका सारा कुछ वर्किंग है, आपको अपने आप पे, अपने डिवाइस, अपने टूल्सों पे पूरा कॉन्फिडेंस है कि हाँ सारे ओके हैं, वर्किंग है, उसके बाद भी ऐसा आता है तो आपका नो सिग्नल का ये इशू होता है। तो हम इसको लगाते ही अगर OTG ऑन है तो इस तरीके से मैसेज शो करेगा और मैसेज शो करते ही आपको ओके करना है। देन आपका जो डिस्प्ले है आपके फ़ोन पर आ जाएगा। अब इस एप्लीकेशन में थोड़ा सा इशू होता है, यहाँ पे अगर इंटरनेट ओपन है तो यहाँ पे ऐड आएंगे, ऊपर बैनर्स ऐड आते हैं, तो उनको हटाने के लिए आप इसका नेट बंद कर लीजिए। मैंने नेट बंद करा हुआ है, वाईफाई बंद करा हुआ है, ठीक है। और अब हम इसको आपको रोटेट करते हैं तो आप इसको रोटेट करके फुल स्क्रीन पे भी देख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ से मैं आपको माउस से ऑपरेट करके दिखाता हूँ। ये माउस है, मैं इससे देखिए यहाँ से ऑपरेट करता हूँ तो देखिए ये सारे ऑप्शन आ रहे हैं। इसको आप चाहें तो जूम करके भी देख सकते हैं इस तरीके से, ऐसे हाथ से जूम कर सकते हैं। बाकी ये हाथ से टच ऑपरेट नहीं होगा, होगा माउस से ऑपरेट। इस तरीके से आप माउस से ऑपरेट कर सकते हैं। मेन मेन्यू में जाना है तो मेन मेन्यू में जा सकते हैं। इस तरीके से आप पूरा इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये आ गया आपका पूरा डिस्प्ले। अब इस जो इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, सीसीटीवी का काम करते हैं, कंप्यूटर का काम करते हैं, जहाँ पे HDMI से सपोर्ट ले सकते हैं आप, वहाँ पे आप इसको यूज़ करके अपना मॉनिटर मोबाइल को बना सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप कृपया लाइक कीजिए। और आप ये डिवाइस अगर ख़रीदना चाहते हैं तो इसको आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और अपने ऑफलाइन मार्केट में भी ले सकते हैं। देखिए जितने बार ये डिस्क हिलेगा उतने बार यहाँ से ओके का ऑप्शन आएगा। यहाँ से हम इसको ओके कर देते हैं तो ये डिस्प्ले आ जाएगा बैक टू बैक, ठीक है। कैमरा से मैंने कोई नहीं लगाया, यहाँ पे मैंने ब्लू आई का एक XVR लगाया हुआ है जो डिस्प्ले यहाँ पे आ रहा है। आप अपना माउस से यहाँ से पूरा ऑपरेट कर सकते हैं। तो चलो चलते हैं, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।